नौ महीने बाद अस्मत जाएगा पाक नवंबर 2021 में कबूतर पकड़ते हुए भारती सीमा में दाखिल हो गया था किशोर 14 साल का अस्मत अली नौ महीनों के बाद पाकिस्तान वापस लोटेगा जोवेनाईल जस्टिस बोड पूछ ने उसे रेहा करने के आदेश दे दिये हैं कुछ कागजी कारेवाई के बाद अस्मत अली जल्द ही भारत में जम्मू कश्मीर की रणवीर सिंग बोरा जेल से पाक में रहने वाले अपने मामा अरबाब अली और नानानी के पास चला जाएगा 25 नवंबर 2021 को अस्मत अली कबूतर पकड़ते हुए पुंच सेक्टर में गलती से भारती सीमा क्रॉस कर गया था जहां सुरक्षा में तैनाद भारती सेना ने अस्मत को पकड़ दिया और पूछताज के बाद पुंच की पुलिस के सुपुर्द कर दिया एक महीने में तो उसके नाना नानी और मामा को पता ही नहीं चला था कि उनका बेटा कहां है लेकिन अस्मत की रिहाई के लिए दिल्ली के हुमन ब्राइट्स का रिकरता राहूल कपूर बजरंगी भाईचान बन कर सामने आए हैं राहूल कपूर बताते हैं कि अस्मत पाक के टाटवी नौट गाउं का रहने वाला है जो सरहत के बिल्कुल साथ है पिछले साल 25 नवंबर को अस्मत का पाला हुआ कबूतर उड़ गया था वै उसी के पीछे भागता हुआ भारती सीमा में आ गया था उन्हें पिछले महीने ही अस्मत की जानकारी मिले सोशल मेडिया पर पता चला की 14 साल का अस्मत जंबु कश्मीर की रणवीर सिंग बोरा जैल में बन दिया इन महीने से उसने अपने परिवार से बाद भी नहीं इसके बाद उन्होंने अस्मत की जानकारी जुटानी शुरू करती